हेलो डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है सबका? बढ़िया। ओके बच्चों, तो ये भी आपको क्वेश्चन कम्युनिटी टैब के अंदर शो हुआ होगा और Telegram group में भी मैंने शेयर किया था। तो चलिए इसका सोल्यूशन करते हैं। देखिए, Centre of mass हमें फाइंड करना है एक सिलेंड्रिकल रॉड का, और वो जो सिलेंड्रिकल रॉड है उसकी लेंथ एल गिवन है और ये उसकी मास डिस्ट्रीब्यूशन गिवन है। ये ना एक फंक्शन दिया गया है, मैथमेटिकल फंक्शन, एक्स का फंक्शन है। एक्स हमारा डिस्टेंस है एक एंड से, और जैसे जैसे हमारा एक्स चेंज हो रहा है, जो रोड की डेंसिटी है, Mass density, वो चेंज हो रही है, बेसिकली बढ़ रही है। One plus x plus L है ना, तो जो डेंसिटी ऑफ द रोड है, Mass density, वो इंक्रीज़ हो रही है। और रो नोट यहाँ पर एक कांस्टेंट है, हमें इसको यूज़ करके Centre of mass निकालना है। तो पहले Centre of mass का कॉन्सेप्ट समझते हैं। तो इसको समझने के लिए आप मान लीजिए कि ये ओरिजिन है हमारा और ये हमारा ऐसे एक्स एक्सिस है, ठीक है। और यहाँ पे कुछ पार्टिकल्स पड़े हुए हैं एट सम डिस्टेंसेस, लाइक यहाँ एक पार्टिकल पड़ा है एम वन, उसका डिस्टेंस है एक्स वन। यहाँ एक और पार्टिकल पड़ा है एम टू, उसका ओरिजिन से डिस्टेंस है एक्स टू। एक पार्टिकल यहाँ मान लेते हैं एम थ्री, उसका ओरिजिन से डिस्टेंस है एक्स थ्री। तो इस तरह से हमारे पास एम एन तक पार्टिकल्स इस लेंथ के अलोंग, एक्स एक्सिस के अलोंग ऐसे पड़े हुए हैं। तो हमें निकालना है Centre of mass. तो Centre of mass एक ऐसा पॉइंट होता है जिस पॉइंट पर हम अगर फोर्स लगाएं तो ये सारा का सारा मास डिस्ट्रीब्यूशन, ये पूरी की पूरी मास डिस्ट्रीब्यूशन जो आपके सामने शो हो रही है ना, वो ऐसे लीनियर मोशन में मूव करेगी, सारे इकट्ठे मूव करेंगे, मतलब Rotational motion प्रोड्यूस नहीं होगा। एक ऐसा पॉइंट जहाँ पे हम बोल सकते हैं कि बॉडी का टोटल मास कॉन्सेंट्रेट करता है, हम इस पूरी मास डिस्ट्रीब्यूशन को उस पॉइंट से रिप्लेस कर पाएँ, उसको बोलते हैं Centre of mass. तो इसका सिंपल सा फॉर्मूला है, प्लस वन में ड्राइव कराया जाता है। तो अगर आपको इस डिस्ट्रीब्यूशन का, इसका Centre of mass निकालना है तो आप ये फॉर्मूला लिखेंगे। Centre of mass का जो एक्स कोऑर्डिनेट होगा, क्योंकि वाई कोऑर्डिनेट तो होगा नहीं, वाई एक्सिस की तरफ हमारे पास यहाँ पे कोई मास है ही नहीं, तो सिर्फ एक्स कोऑर्डिनेट होगा। तो हम क्या करते हैं, फर्स्ट मास टाइम्स उसका distance plus second mass times उसका डिस्टेंस प्लस ऐसे चलते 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 M N X N divided by total mass. तो पहले मैं ऐसे लिख देता हूँ, सारे मासेस को नीचे हमें ऐड कर देना है। तो ये Centre of mass का एक सिंपल सा फॉर्मूला है फॉर डिस्क्रीट मास डिस्ट्रीब्यूशन। लेकिन यहाँ तो हमारे पास एक सिलेंड्रिकल रॉड है इस तरह की, तो इस केस में जो मास डिस्ट्रीब्यूशन है वो डिस्क्रीट नहीं है, कॉन्टीन्यूस है। तो इस फॉर्मूले को कॉन्टीन्यूस फॉर्म में चेंज करना पड़ेगा। तो <coughs> कैसे करेंगे, तो इसके लिए हम एक रोड मान लेते हैं ऐसे, ठीक है। यहाँ पे पहले हम यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन की रोड मानते हैं, ठीक है। ये हमारे पास एक यूनिफॉर्म मास डिस्ट्रीब्यूशन की रोड है, स्ट्रेट है, थोड़ी सी टेढ़ी बन गई है लेकिन स्ट्रेट मान के चलो। तो ये ओरिजिन है। तो बच्चे इस केस में हम क्या करते हैं, ये जो हमारा सम है ऊपर, उसको पहले हम समेशन की फॉर्म में अगर लिखें एक्स सी एम को, तो ये बनेगा summation M I X I. तो एक्स आई यहाँ पर किसी भी आई एथ पार्टिकल, मान लो ये मैंने एम आई मान लिया, उसका मास है एम आई और उसका डिस्टेंस है एक्स आई, ठीक है। बहुत सारे पार्टिकल्स है ना, तो उसमें से एक्स आई उसका डिस्टेंस है आई एथ पार्टिकल का। तो इस केस में हम उसकी जगह ना यहाँ छोटा सा एक पोर्शन मानते हैं, एलिमेंट्री लेंथ मानते हैं डी एक्स, और उस एलिमेंट्री पार्ट का मास मानेंगे डी एम, और यहाँ पर उसका डिस्टेंस, ओरिजिन से अगर हमें डिस्टेंस लिखना है तो उसका डिस्टेंस हम मान के चलते हैं एक्स, ठीक है। तो इस केस में ये हमारा summation M I X I जो है वो कैसे चेंज होता है, समेशन की जगह इंटीग्रेशन आता है। एम आई का मतलब है स्मॉल मास, है ना, यहाँ पर एम आई वो एक स्मॉल मास था ना, एक पार्ट था छोटा सा ना, उसकी जगह हमारा स्मॉल मास आएगा डी एम, और एक्स आई हमारे पास उसी एम आई का डिस्टेंस था, उसकी जगह हमारे पास आता है एक्स, ठीक है। तो ऊपर ये होता है, और नीचे जो ये है नीचे वाला समेशन वाला पार्ट वो ऐसे लिखेंगे समेशन एम आई, और यहाँ पर वो बन जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ डी एम। अब बच्चे D M is the small elementary mass, ठीक है ना, ये आपको पता है। तो हम यहाँ पर डेफिनेशन यूज़ करते हैं डेंसिटी की, Mass density is mass per unit length, क्योंकि यहाँ पे रोड की बात हो रही है, लीनियर मास डिस्ट्रीब्यूशन की बात हो रही है, तो D M by D x. तो यहाँ पर डी एम जो होता है फिर वो निकल आता है रो डी एक्स। अब अगर ये रो कांस्टेंट है, अगर ये रो कांस्टेंट है, है ना, तो फिर तो ये बन जाती है uniform mass distribution. Uniform mass distribution में ये रो जो है इंटीग्रेशन से डायरेक्टली बाहर आ जाएगा, और अगर ये कांस्टेंट नहीं है, इस तरह का कोई मैथमेटिकल फंक्शन है, तो उसको पुट करना पड़ेगा, जैसे हम यहाँ पे करेंगे। तो इन, इस चीज़ को यहाँ पे पुट करके हमारे पास जो फाइनल फॉर्मूला निकलता है कॉन्टिन्यूस मास डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, वो ये बनता है इंटीग्रेशन एक्स को मैं आगे लिख रहा हूँ रो डी एक्स, ये मैंने डी एम की वैल्यू पुट करी, और नीचे भी इंटीग्रेशन में हम लिखेंगे रो डी एक्स, ठीक है। अब इसकी जो लिमिट्स ऑफ इंटीग्रेशन होती हैं, अब टोटल लेंथ एल दे रखी है तो यहाँ पे जीरो टू एल कर देंगे, यहाँ पर भी जीरो टू एल कर देंगे। तो हमें इस फॉर्मूले में रो को पुट करके सिर्फ इसको सॉल्व करना है and we will get our answer. Simple सा कॉन्सेप्ट है, लेकिन इस तरह की वीडियोज़ में हम पहले पूरा कॉन्सेप्ट समझेंगे, फिर उसके बाद फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। अब बच्चे यहाँ पर रो ना आपको IIT JAM के या IITJEE के एग्जाम्स में किसी भी तरह का रो गिवन हो सकता है। रो जो है एक्स का फंक्शन हो सकता है, आर का फंक्शन हो सकता है, यहाँ पर रो एक्स स्क्वायर हो सकता था, रो लॉग एक्स हो सकता है, rho in rho naught, rho naught into e raise to power x हो सकता है, कोई भी मैथमेटिकल फंक्शन हो सकता है। तो हमारा फंक्शन ये है, तो हम यहाँ पुट करेंगे तो बड़ा आसान है। इंटीग्रेशन रो की जगह rho naught one plus x by L, x as it is, ये वाला एक्स, ठीक है, और साथ में डी एक्स, और लिमिट जीरो टू एल, नीचे आ जाएंगे integration rho naught one plus x by L d x, और यहाँ पर भी limits of integration zero to L. तो अब यहाँ पे इसको सॉल्व करना है, तो रो नॉट हमारा बाहर आ गया इंटीग्रेशन से, और यहाँ पे ऊपर दो इंटीग्रेशन बनी, जीरो टू एल, एक्स से मल्टीप्लाई किया, X d x plus zero to L, यहाँ वन बाई एल कॉमन ले लो और एक्स स्क्वेयर डी एक्स। तो ऊपर वाली इंटीग्रेशन ये बन गई, डिनोमिनेटर में रो नोट बाहर आ गया, integration zero to L d x plus integration zero to L x by L d x. ठीक है, तो हमें बस इस इंटीग्रेशन को सॉल्व करना है, which is very simple to solve. तो रो नॉट आ गया, यहाँ पे जब इंटीग्रेशन सॉल्व करेंगे एक्स स्क्वायर बाई टू आएगा और एक्स यहाँ पे एक्स स्क्वायर बाई टू आएगा और हम लिमिट्स पुट करेंगे तो एल स्क्वायर बाई टू बनेगा plus one by L L cube by three बनेगा ऊपर, और ये हमारा बंद हो जाएगी ब्रैकेट। नीचे हमारे पास रो नॉट आएगा, एल यहाँ पे फर्स्ट इंटीग्रेशन डी एक्स की एल आएगी, एक्स आएगी, लिमिट्स पुट करके एल आएगा, प्लस यहाँ पर one by L into L square by two बनेगा। ठीक है, तो यहाँ से पे एक एल कैंसिल हो जाएगा, रो नॉट से रो नॉट कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर भी एक एल कैंसिल हो जाएगा। तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये हमारे पास बन जाएगा L square by two plus L square by three, और डिनोमिनेटर में हमारे पास आएगा L plus L by two. Solve करेंगे इसको तो ये बन गया six L C M three L square plus two L square into यहाँ पे थ्री बाई टू एल बनेगा, तो हम टू को ऊपर ले जाएंगे, थ्री को नीचे रखेंगे और साथ में एल का फंक्शन नीचे आएगा। तो यहाँ पर हमारे पास five L square by six into two by three L. ठीक है, तो ये यहाँ पे कटा थ्री से और यहाँ पे ये, तो answer is five by nine L. तो let us go to the options. तो option A five by two L is correct answer. ठीक है, तो इसको हम थोड़ा अभी आपको पूरा सोल्यूशन यहाँ स्क्रीन पे शो करवा रहा हूँ मैं। ठीक है, तो आप ये पूरा सोल्यूशन अपनी कॉपी पे नोट डाउन कर सकते हैं वीडियो को पॉज करके, और अगर आपको कोई भी कॉन्सेप्ट इसमें से क्लियर नहीं हुआ तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। इस तरह की प्रॉब्लम्स मैं अपने Telegram Channel के अंदर शेयर कर रहा हूँ और साथ-साथ इसके सॉल्यूशंस भी वीडियो फॉर्म में आते रहेंगे। तो अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो ये कॉन्सेप्ट्स आपको बहुत हेल्प करेंगे। इसके नोट्स बनाइए, फॉर्मूला भी साथ में रिकैप होगा और प्रॉब्लम का सोल्यूशन आएगा। So thanks for watching, we will meet in the next video.